काम बीच में RAM करता है। RAM क्या कर रहा है, हार्ड डिस्क के अंदर जो फाइल्स पड़ी है वो अपने मेमोरी में अलोकेट कर रहा है। ये हार्ड डिस्क से डेटा नहीं आ रहा है, इस बार RAM से आ रहा है, क्योंकि RAM ने पहले ही वो सारी की सारी लाइब्रेरी अपने मेमोरी के अंदर स्टोर करके रखी है।
अच्छा, तो आपने कंप्यूटर कोर्स किया है।
Yes sir.
Okay, तो मुझे बताइए कि RAM और ROM में क्या डिफरेंस रहता है?
RAM और ROM.
जी हाँ दोस्तों, ये सवाल अगर आपको किसी ने इंटरव्यू में पूछा कि RAM क्या होता है, ROM क्या होता है, और अगर आप कंफ्यूजन में हो तो ये वीडियो आपका कंफ्यूजन दूर कर देगा। चलिए, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वीडियो एंड तक देखिए। Let's begin. सबसे पहले मैं आपको RAM और ROM का फुल फॉर्म बताना चाहूँगा। RAM random access memory, ROM read only memory. Basically इनके फुल फॉर्म से ही कुछ आइडिया आ जाएगा आपको कि होता क्या ये, और आइडिया नहीं आ रहा है तो आइडिया देने के लिए मैं हूँ ना, राइट। तो सबसे पहले मैं आपको RAM के बारे में बताना चाहूँगा, उसके बाद हम ROM को भी समझ लेते हैं। RAM रैंडमली एक्सेस मेमोरी, ऐसी मेमोरी जो रैंडमली एक्सेस होती है, जो परमानेंट नहीं रहती है, टेम्पररी रहती है। याद रखिए इसे वोलेटाइल मेमोरी बोलते हैं, यानी कि इसके अंदर का डेटा टेम्पररी रहता है। जब आपका कंप्यूटर शुरू है तब तक उसमें डेटा रहेगा, कंप्यूटर बंद होती है उसमें डेटा नहीं रहेगा। अब आपको इसे थोड़ा सा डिटेल में मैं एक्सप्लेन करता हूँ एक एग्जाम्पल के साथ, RAM काम किस तरह से करता है ये हम एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज आप एक ऑफिस में जॉब के लिए हैं और आपका डेस्क ऐसी जगह पे जहाँ पे आपकी सारी फाइल्स नहीं है, लेकिन फाइल्स एक अलग कैबिन में, बहुत सारी फाइल्स है आपके पास और एक अलग कैबिन में फाइल्स पड़ी है। तो आपको जो भी फाइल्स रिक्वायर्ड है वो आप कैबिन में जाते हो, लेके आते हो डेस्क पे और उस पर काम करते हो। लेकिन अभी आपको पता है कि आपको ढेर सारी फाइल्स पे काम करना है, तो सुबह जाते ही आप जितनी भी फाइल्स आपको ज़रूरी है उस कैबिन से आप लेके आके आपके डेस्क पे रख दोगे, राइट। बार बार कैबिन में नहीं जाओगे, सभी फाइल्स लाके डेस्क पे रख दोगे, जितनी जगह है उसके हिसाब से आप रख दोगे। उसके बाद आप क्या करोगे, जिस फाइल में काम है उसे उठाओगे, उसमें काम करोगे, रख दोगे। तो आपको बार बार कैबिन में जाने का यहाँ पे समय आपका बच रहा है, राइट। आप यहाँ पे थोड़ा सा स्मार्ट वर्क कर रहे हो, वैसे ही स्मार्ट वर्क हमारा RAM करता है। बेसिकली हमारे हार्ड डिस्क के अंदर ढेर सारी फाइल है, ढेर सारी फाइल्स में हम सारी फाइल्स तो एक साथ एक्सेस नहीं कर सकते। तो यहाँ पे सीपीयू का काम होता है कि हमें जो भी हम इंस्ट्रक्शन पास करें वो हमें स्क्रीन पे दिखाए। तो हमने सीपीयू को इंस्ट्रक्शन दिया कि मुझे ये फाइल रिक्वायर्ड है, तो बार बार सीपीयू को प्रोसेस करना पड़ेगा, मतलब हार्ड डिस्क तक जाना पड़ेगा, वहाँ पे फाइल ढूंढ के वापस आपके लिए लाके रखना पड़ेगा। तो ये काम बीच में RAM करता है। RAM क्या कर रहा है, हार्ड डिस्क के अंदर जो फाइल्स पड़ी है वो अपने मेमोरी में अलोकेट कर रहा है। RAM के पास मेमोरी है एक, राइट। उसमें क्या कर रहा है कि हार्ड डिस्क की रैंडमली फाइल एक्सेस करके वो वहां पे रख रहा है और वो सीपीयू को प्रोवाइड कर रहा है क्विकली। जैसे डेस्क हमारा काम कर रहा है, डेस्क के ऊपर हमने सारी फाइल रखी है तो हमें क्विकली वो फाइल मिल रही है। तो ये जो RAM है वो डेस्क की तरह हमारा काम करता है, यहाँ पे हमारा समय बचाता है। लेकिन RAM के अंदर फाइल परमानेंट नहीं रहती, याद रखिए। उसमें जो मेमोरी है वो तब तक काम करती है जब तक हमारा कंप्यूटर ऑन है। जैसे मैं कंप्यूटर बंद करूँ तो उसके अंदर जितनी भी फाइल्स है वो सब क्या होगी, रिमूव हो जाएगी। वो टेम्पररी एक्सेस है। आपने फोटोशॉप स्टार्ट किया तो फोटोशॉप से रिलेटेड जितनी भी इसेंशियल फाइल्स है जितनी भी लाइब्रेरीज है वो सब RAM क्या कर लेता है, हार्ड डिस्क से उठा के अपने मेमोरी में स्टोर कर लेता है। अब इससे क्या होता है, जब फोटोशॉप में मुझे कोई भी कलर लाइब्रेरी एक्सेस करनी है या कुछ भी एक्सेस करना है, ग्राफिक लाइब्रेरी या कुछ भी, तो RAM क्या करता है, तुरंत आप जैसे ही कलर पे क्लिक करते हो तो कलर का पैनल आपके सामने दिखा देता है, राइट। तो ये हार्ड डिस्क से डेटा नहीं आ रहा है, इस बार RAM से आ रहा है, क्योंकि RAM ने पहले ही वो सारी की सारी लाइब्रेरी अपने मेमोरी के अंदर स्टोर करके रखी है। याद रखिए, मोबाइल के अंदर, लैपटॉप के अंदर और कंप्यूटर के अंदर RAM का इस्तेमाल सेम होता है। जैसे अगर आप मोबाइल में कोई गेम खेल रहे हो तो उस गेम से रिलेटेड जितनी भी इमेजेस ज़रूरी है वो सब RAM अपने अंदर लाके स्टोर करके रखता है, टेम्पररी स्टोर करके रखता है, जितनी मेमोरी RAM के अंदर अवेलेबल है उसके हिसाब से। तो आपने कई बार ये सुना होगा कि भाई आपका RAM कम है इसीलिए वो सॉफ्टवेयर चल नहीं रहा है, क्योंकि उस सॉफ्टवेयर की लाइब्रेरी की जो फाइल्स है वो ज़्यादा है और RAM के अंदर जो मेमोरी अलोकेट करने के लिए स्पेस है वो कम है। यानी कि आपका दो जी बी का RAM है और सॉफ्टवेयर के अंदर लाइब्रेरी जो है वो चार जी बी को सपोर्ट करती है। भाई चार जी बी का RAM है तो ये पूरी लाइब्रेरी, पूरी फाइल्स यहाँ पर RAM के अंदर बैठ सकती है, तो इसलिए वो सॉफ्टवेयर नहीं चलता है। तो आपको हमेशा याद रखना है कि कंप्यूटर लेते समय आपको कौन से सॉफ्टवेयर चलाने हैं उसके हिसाब से कंप्यूटर या लैपटॉप खरीदना है, राइट। सॉफ्टवेयर का रिक्वायरमेंट देखना है, गूगल पे जाकर आप चेक करोगे कि ऑटोकैड सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट, तो आपको पता चलेगा कि भाई इसमें RAM कितना लगता है। तो ये बेसिकली आपको आइडिया होना चाहिए कि RAM क्यों यहाँ पे ज़रूरी है, क्योंकि हर एक सॉफ्टवेयर की लाइब्रेरी फाइल्स को डायरेक्टली एक्सेस करना RAM की मदद से पॉसिबल होता है। बार बार हार्ड डिस्क में सीपीयू प्रोसेस नहीं करेगा, इसमें उस सीपीयू का बहुत टाइम जाएगा और आपको भी ऐसा रुकना पड़ेगा। रुको, अभी कलर पे क्लिक किया है, दो मिनट रुकते हैं, कलर पैनल आने के बाद कलर दे देंगे। <laughs> ओके, ऐसा नहीं होगा। बेसिकली ये सब चीज़ें पॉसिबल होती है RAM की मदद से। तो आपको आइडिया आ चुका होगा बेसिकली RAM काम क्या करता है, राइट। अब मैं RAM के बारे में और डिटेल में जाऊंगा, थोड़ा सा अंदर और चले जाते हैं। अब RAM के दो और टाइप रहते हैं, ये ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है और ये इंफॉर्मेशन थोड़ी सी ज़्यादा डिटेल है, तो आप ज़रा ध्यान से सुनिएगा, आपको लगेगा कि यार सर क्या बोल रहे हैं। RAM के दो टाइप है, एक रहता है एस RAM और एक रहता है डी RAM. एस मतलब स्टैटिक RAM, डी मतलब डायनेमिक RAM. हम जो RAM देखते हैं ना, बेसिकली हमें एक ही RAM पता है, बस वो RAM जो आपके सामने अभी स्क्रीन पे दिख रही है, राइट। ये चिप, ये ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियो में भी दिखाया आपको, और मेरा हार्डवेयर का जो पर्टिकुलर कोर्स डिज़ाइन किया उसके अंदर RAM के बारे में पूरा डिटेल एक्सप्लेन किया है। डिस्क्रिप्शन में हार्डवेयर कोर्स की लिंक दी, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर चेकआउट कीजिए। घर बैठे बैठे आईएसओ Certificate का ये कोर्स है, सीखने मिलेगा आपको घर बैठे बैठे। फिलहाल तो ज़्यादा नहीं बताऊंगा, मैं RAM के बारे में बता रहा था। अब ये जो RAM है, ये RAM हम मदरबोर्ड में लगाते हैं, इतना ही आपको पता है, लेकिन ये डायनेमिक RAM है दोस्तों। इसके अलावा एक और RAM रहती है स्टैटिक RAM. अब ये स्टैटिक RAM कहाँ पे होती है, कैसे होती है, देखिए आपका जो सीपीयू आप लेते हो तो वो सीपीयू के अगर डिटेल में आप जाओगे तो सीपीयू में कैश मेमोरी होती है। कैश मेमोरी में L1, L2 और L3 तीन टाइप के कैश मेमोरी होती है। L1 cache memory को ही एक्चुअली स्टैटिक RAM बोला जाता है। L1 cache memory अगर आपके सीपीयू में तो L2 ये मदरबोर्ड पे रहती है। मदरबोर्ड पे एक अलग सी चिप आती है जो स्क्रीन पे मैं दिखाता हूँ। ये चिप बिल्कुल इस रोम की तरह ही दिखती है। तो ये स्टैटिक RAM होती है बेसिकली और ये मदरबोर्ड पे होती है। ये अगर आपका मदरबोर्ड का कॉन्फ़िगरेशन अच्छा खासा है तो वहाँ पे एल टू कैश मेमोरी रहती है। और L1 और L2 ये सीपीयू के अंदर है। लेटेस्ट सीपीयू में तो ऐसा है कि L1 और L2 cache memory CPU के अंदर है, तो L3 मदरबोर्ड के ऊपर रहती है। अब ये L1, L2, L3 ये कैश मेमोरी करती क्या है, बेसिकली एक एग्जांपल में मैं समझाना चाहूँगा। आपने डेस्क पे, जैसे मैंने पुराने एग्जांपल में बताया था कि आपने डेस्क पे सारी फाइल्स ला के रखी है। अब क्या है कि आपको एक एक फाइल तो उठानी पड़ेगी ना कि भाई इसमें क्या है, इसमें क्या है, इसमें देखना पड़ेगा। अगर आपने एक हाथ में फाइल रखी है उसी में डेटा है तो आपको बाकी फाइल उठाने की जरूरत नहीं है। सिंपल सा लॉजिक है, आपको समझ में आया कि आपके हाथ में जो फाइल है उसी में डेटा है तो आपको तुरंत डेटा मिल गया। तो आपके ब्रेन ने प्रोसेस किया कि भाई डेटा यहाँ पे पड़ा है। तो वैसे ही आपके सीपीयू के अंदर जो कैश मेमोरी पड़ी है L1, L2 या L3, ये एस RAM कहा जाता है इसे। ये स्टैटिक RAM में अगर मेमोरी में डेटा पहले से पड़ा हुआ है तो सीपीयू वहां से ही डेटा ले लेगा, तुरंत डेटा ले लेगा और प्रोसेस कर लेगा। वो बार बार डायनेमिक RAM की तरफ नहीं जाएगा। एस RAM ये थोड़ी सी महंगी होती है, ये साइज में बहुत छोटी रहती है, एमबी में आती है, एमबी में याद रखिए, और ये बहुत कॉस्टली होती है, इसलिए तो सीपीयू भी बहुत कॉस्टली होता है ना, सीपीयू में एल वन कैश मेमोरी होती है। तो इसमें जब आप देखोगे डेटा बहुत क्विकली प्रोसेस होता है क्योंकि सीपीयू को जाने की जरूरत नहीं है RAM के पास, डायनेमिक RAM के पास नहीं जाता, वो डायरेक्टली एस RAM से डेटा उठा के तुरंत आपको देता है, राइट। तो ये स्टैटिक मेमोरी होती है, बहुत सारे लोगों को इसके बारे में आइडिया ही नहीं है। तो आपके हाथ में ही फाइल है, आपने तुरंत देख लिया, डेटा मिल गया, ओहो आउटपुट मिल गया, right. That is what static RAM. और डायनेमिक RAM यानी कि ये जो पड़ी हुई फाइल से बाकी की सभी की सभी, राइट। तो अगर आपके हाथ के फाइल के अंदर डेटा नहीं है तो of course you are going to look it out into the other files. तो जो आपके डेस्क पे पड़ी है तो उसे उठाओगे, डेस्क पे पड़ी हुई फाइल को, और उसमें डेटा देखोगे। चलो ठीक है, आपको डायनेमिक RAM और स्टैटिक RAM डेफिनेटली इस एग्जांपल से समझ में आया होगा। अब आप बोलोगे यार स्टैटिक RAM इतनी कॉस्टली क्यों होती है, क्योंकि ये स्पीड भी होता है ना इस RAM में बेसिकली, तो ये बहुत कॉस्टली होती है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती है। अगर आप देखोगे CPU as compare to RAM बहुत कॉस्टली होता है, आपको पता ही होगा। और डायनेमिक RAM भी वैसे कॉस्टली होती है, आ, सस्ती नहीं होती है। लेकिन डायनेमिक RAM अगर आपकी अच्छी है तो आप ग्राफिक अच्छा प्रोसेस कर सकते अपने कंप्यूटर के अंदर, थ्री डी गेम्स वगैरह खेल सकते, थ्री डी ड्राइंग्स वगैरह कर सकते, बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं अगर आपका सिक्सटीन जी बी का RAM वगैरह है तो। चलो ये RAM के बारे में मैंने आपको बता दिया। चलो RAM की आइडिया आ गई। RAM के अंदर एक बात फिर से याद रखनी कि इसके अंदर जो मेमोरी रहती है वो टेम्पररी रहती है, वोलेटाइल मेमोरी से कहा जाता है। तो अब ये डायनेमिक RAM तो आपको पता चली कौन सी है जो चीप है हमारी, लेकिन इस डायनेमिक RAM में भी अलग अलग टाइप होते हैं। जैसे पुरानी RAM, बहुत पुरानी लेंगे तो डी डी आर, उसके बाद D D R two, D D R three, D D R four. अभी डी डी आर फोर हम लेटेस्ट यूज़ कर रहे हैं, ऑफकोर्स नई RAM है तो स्पीड भी आपको अच्छा मिलने वाला है। और ये ऐसा नहीं कि आप पुराने मदरबोर्ड पे डी डी आर लगा सकते, क्योंकि पुराने मदरबोर्ड पे डी डी आर वन का स्लॉट है, डी डी आर टू का है, डी डी आर थ्री का है, तो आप फोर नहीं लगा सकते। हर एक मदरबोर्ड का अलग अलग स्लॉट रहता है, मतलब लेटेस्ट मदरबोर्ड में ही D D R four RAM लगती है, याद रखिए ये। नहीं तो आप RAM बदलने जाओगे और मार्केट से लेके आ रहे हो डी डी आर फोर की RAM और आपके कंप्यूटर में डी डी आर फोर तो लग ही नहीं रहा है। तो याद रखिए, वो चेकआउट कीजिए कि आपके मदरबोर्ड के अंदर कौन सा स्लॉट अवेलेबल है। ओके, दैट्स इट. अब RAM के बारे में हमने डिटेल में जान लिया, अब जानते हैं ROM के बारे में। ROM, Read-only memory. अब Read-only memory की सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहूँगा, ये मदरबोर्ड के ऊपर ज़्यादातर प्री इंस्टॉल होती है। जैसे कि ये चिप आपके सामने दिखाई दे रही है, बायोस की chip, basic input output system, BIOS एक ऐसी चिप है जिसमें आप कंप्यूटर स्टार्ट करते ही कंप्यूटर के ऊपर अगर आपने ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल नहीं भी किया है तो कुछ टेक्स्ट वगैरह लोड होता है, राइट, ब्लैक स्क्रीन और वाइट में टेक्स्ट आता है और ये होता है बायोस। बेसिकली इसके अंदर की जो मेमोरी है रीड ओनली होती है, आपको इसे चेंज करना अलाउड नहीं है। देखिए RAM के अंदर रैंडमली एक्सेस मेमोरी होती थी, वहाँ पे कोई भी मेमोरी रैंडमली एक्सेस करके आपको मिलती थी और मेमोरी डिलीट भी होती थी। लेकिन Read-only memory में क्या होता है कि यहाँ पे डिलीट नहीं होती, ये पड़ी रहेगी लाइफ टाइम वहाँ पे वैसे ही पड़ी रहेगी। एक बार उसमें एक प्रोग्राम जो मदरबोर्ड मैन्युफैक्चर कंपनी है या कंप्यूटर बनाने वाली कंपनी है, लैपटॉप बनाने वाली कंपनी, उन्होंने एक प्रोग्राम उसमें भर दिया है कि भाई ये प्रोग्राम ऐसा काम करते जाएगा, उसको करते रहना है काम, सालों साल वैसे ही काम करते रहेगा। Read-only memory वो डिलीट नहीं होगी, लाइट जाने के बाद भी डिलीट नहीं होगी, कंप्यूटर बंद करने के बाद भी डिलीट नहीं होगी, वो हमेशा वहाँ पे रहेगी Read-only memory. तो इस मेमोरी को नॉन वोलेटाइल मेमोरी कहते हैं, परमानेंट मेमोरी कहते हैं। अब इसका एग्जांपल और बताओ तो आपके घर में टीवी का रिमोट कंट्रोल रहेगा, उसके अंदर एक प्रोग्राम है ना, तो उस प्रोग्राम को हम बदलते नहीं, भाई वन प्रेस किया तो वही काम करना है, वह एक नंबर का चैनल लगाओ, दो प्रेस किया तो दो नंबर का चैनल लगाओ। तो ये जो होता है ROM में एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक मेमोरी फिक्स है जिसे आप बदल नहीं सकते, जो है उसी को आपको यूज़ करना है, राइट। वो बटन दबाया वही चालू होगा। तो ऐसे ढेर सारे एग्जाम्पल आपके घर में मिलेंगे जो ROM के हैं, उसके अंदर एक पर्टिकुलर प्रोग्राम किया रहता है और वो ROM वो पर्टिकुलर प्रोसेस करता है, पर्टिकुलर काम करता रहता है, Read-only memory. अब इसमें अलग अलग टाइप होते हैं, जैसे कि ओवर द पीरियड लोगों को पता चला, मतलब साइंटिस्ट को पता चला, कंप्यूटर डिजाइनर्स को पता चला कि भाई ये जो ROM है इसे हमें कभी ना कहीं चेंज करने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो इस ROM को पहले वो लोग प्रोग्रामेबल Read-only memory बोलते थे, पी ROM. तो इसमें उन्होंने दो टाइप और निकाले पी ROM के अलावा। पी ROM मतलब प्रोग्रामेबल Read-only memory, और दो टाइप निकाले, एक है ई पी ROM यानी कि erasable programmable read only memory. अब erasable programmable read only memory में क्या होता है, ई पी ROM में क्या होता है, बेसिकली शॉर्ट में बोल देता हूँ। ई पी ROM में ROM उस चिप में से निकाला जाता है, जैसे मदरबोर्ड पे है या कहीं पे भी है, उस चिप में से ROM निकाला जाएगा, एक पर्टिकुलर सर्किट में लगाते हैं, फिर उसमें अल्ट्रा वायलेट रे लगा के उसका पूरा डेटा इरेज करते हैं और फिर से डेटा भरते हैं, मतलब उसे अपडेट करते हैं। वो रीड ओनली है लेकिन इरेजेबल, इरेज करते हैं। लेकिन इसमें बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है ऐसा उनको लगा, तो उन्होंने एक और रोम इंट्रोड्यूस किया, E E P ROM, electrically erasable programmable read only memory. इतना बड़ा लंबा फुल फॉर्म है, लेकिन सिंपल में बताओ कि ये इलेक्ट्रिकली इरेज होता है, इसको अल्ट्रावायलेट रे की वगैरह जरूरत नहीं, क्विकली इरेज होगा और दूसरा डेटा भरा जाएगा। तो रोम में भी पुराना डेटा हटा के दूसरा डेटा भरा जा सकता है उस चिप के अंदर, ये ऐसा उन्होंने बाद में डिज़ाइन किया। और आजकल ऐसे ही रोम आपके कंप्यूटर में वगैरह होते हैं जो कि पुरानी बायोस को वगैरह आप अपडेट कर सकते हैं, पुरानी चिप को अपडेट किया जा सकता है। तो अगर ऐसा रोम अवेलेबल है उसके अंदर, तो रोम के बारे में एक बेसिक आइडिया दिया कि जिसके अंदर एक मेमोरी पड़ी रहती है जो आ, सालों से वैसी रहती है और आपको एक पर्टिकुलर डेटा आउटपुट देती है, उसमें आप चेंज नहीं कर सकते। ये नॉन वोलेटाइल मेमोरी इसीलिए कहा जाता है, ये परमानेंट मेमोरी भी कहा जाता है। तो RAM और ROM के बारे में मैंने यहाँ पे डिटेल में जानकारी देने की कोशिश की है। डेफिनेटली आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखने मिला होगा। सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको लगता है कि यार ऐसे कुछ नया और सीखना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही में मेरा लर्न मोर शॉर्ट्स नाम के एक और चैनल है जिसमें मैं शॉर्ट टेक्निकल टिप्स डालता हूं और ढेर सारे और भी हिंदी चैनल है, उन्हें भी आप डिस्क्रिप्शन से चेकआउट कर सकते हैं। ज़रूर चेकआउट कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट तो ऑलरेडी किया होगा, ज़रूर कीजिए यार। मैं मेहनत ले रहा हूँ आपके लिए तो आप थोड़ी सी मेहनत ले लो। लाइक पे टच करो, शेयर पे टच करके अपने व्हाट्सअप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप सबके साथ शेयर ज़रूर कीजिए। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर नेक्स्ट मंडे शाम को पाँच बजे। भूलिएगा नहीं। Bye bye.